बिना रणनीति लक्ष्य सिर्फ सपना है। जी हाँ, यदि आपने भी ठान रखा है इन 430 सीटों में से एक सीट अपनी पक्की करना और 4 फरवरी 2024 के दिन को अपने जीवन का सबसे स्वर्णिम दिवस बनाना, तो ये वीडियो आपके लिए है, आपके उन दोस्तों के लिए है जो अपने लक्ष्य के प्रति एक निष्ठ भाव के साथ कार्य कर रहे हैं। तो विद्यार्थियों, मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि अपन को किस तरह से एग्ज़ाम के अंदर शानदार तरीके से पूरा अटेम्प्ट करना है, क्योंकि मैं रोज़ एक ही बात कहता हूँ कि अपन यदि सही तरीके से पेपर पैटर्न को फॉलो नहीं करेंगे, कुछ भी पढ़े जा रहे हैं वो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के अंदर हेल्प नहीं करता है। कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम आपके ज्ञान से ज़्यादा आपके रणनीति, आपकी स्मार्टनेस, आपके कौशल की परीक्षा लेते हैं। वहाँ पर नेगेटिव मार्किंग भी होती है, एक फिक्स पैटर्न भी चलता है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से भी बहुत सारे क्वेश्चंस लिए जाते हैं। तो ये आपके पास 40 दिनों का एक शानदार कैप्सूल आपके पास हमारी अनुभवी फैकल्टी टीम ने तैयार किया है, जो आपको इस लक्ष्य को प्राप्त करवाने के लिए लगातार आपके साथ में द्रोणाचार्य की भूमिका के अंदर रहेंगे। तो साथियों, अपन लोग बातचीत करेंगे कि आखिर 40 दिनों के अंदर agriculture supervisor कैसे बने। तो विद्यार्थियों, सबसे पहले अपन अपना पेपर पैटर्न समझते हैं कि आखिर पेपर पैटर्न होता क्या है, क्या इसके अंदर प्रश्न आते हैं। तो विद्यार्थियों, आपके पास प्रश्नों की संख्या 100 होगी और 100 प्रश्नों को करने के लिए आपको समय जो दिया जाएगा वो 120 मिनट यानी कि 2 घंटे दिए जाएंगे। इन 120 मिनट को जीवन के सबसे सुंदर 120 मिनट बनाने के लिए आपको अभी से कार्य करना पड़ेगा, अभी से अपने आप को लगाना पड़ेगा ताकि ये जीवन के सबसे सुंदर मिनट बन पाए। तो इन 100 प्रश्नों के अंदर भी बात की जाए तो एक प्रश्न जो है 3 अंक का है, एक प्रश्न 3 अंक का है और गलत होने पर माइनस एक अंक दिया जाएगा। यानी यहाँ पर एक बात ध्यान रखनी है अपने को कि सही करने से ज़्यादा जरूरी है गलत न करना। ठीक से सुन लीजिएगा, सही करने से ज़्यादा जरूरी है गलत न करना, क्योंकि गलत करना आत्मघाती कदम है यहाँ पर। तो यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग बहुत ज़्यादा है, माइनस पॉइंट थ्री थ्री परसेंट। तो यहाँ पर देख लीजिएगा कि यहाँ पर 3 अंक सही होने पर, गलत होने पर माइनस एक अंक। और आपके पास 100 प्रश्नों के 300 अंक है बेटा। इन 300 अंकों के अंदर अपन को स्कोर करना है 85 क्वेश्चन प्लस, यानी 85% अपन को ठीक करना है। अब 85% ठीक करने के लिए बातों से तो होगा नहीं, क्योंकि काम तो करना पड़ेगा, मंजिल की तरफ लगना पड़ेगा। तो यहाँ पर सबसे पहली बात तो हमारी एक टेस्ट सीरीज जो है वो प्रतिज्ञा परिवार के एप्लीकेशन के ऊपर उपलब्ध है। डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक है, कमेंट बॉक्स में भी इसका लिंक पिन किया गया है। टेस्ट सीरीज निन्यानवे रुपये में आपके लिए उपलब्ध है।
जिसमें पूरा आपके लिए बिल्कुल नाममात्र शुल्क के अंदर आपके पूरे टेस्ट डाल रखे हैं, टॉपिक वाइज क्वेश्चन, 10 से अधिक मॉडल पेपर, पूरे आपके topic wise question Rajasthan GK, Hindi, इसके अलावा जो आपके एग्रीकल्चर के हॉर्टिकल्चर, एनिमल हस्बेंड्री और एग्रोनॉमी, इन सभी के प्रश्न topic wise, model paper, solution, short notes, ये सब उपलब्ध है। क्योंकि आप भी जानते हो पेपर को क्रैक करने के लिए अब अपन को लास्ट टाइम में शॉर्ट नोट्स भी चाहिए। एक शॉर्ट नोट्स के साथ साथ में अपन अब बहुत जल्दी क्रैश कोर्स भी लॉन्च करने वाले हैं बेटा, कि 40 दिनों के अंदर ऑनलाइन किस तरह से तैयारी की जाए कि थ्योरी भी हो जाए, क्वेश्चन भी हो जाए और एक ऐसा शानदार कैप्सूल तैयार हो जाए जिससे आपकी मंजिल आसान हो जाए। तो इस कैप्सूल कोर्स के लिए भी आपका इंटरेस्ट बताएगा कि ये शुरू करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा क्या आप इस तरह का कोर्स चाहते हैं या नहीं चाहते। चलिए इस यात्रा को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं इन 100 प्रश्नों के अंदर पिचासी से अधिक ज़्यादा प्रश्न कैसे ठीक किए जाए। तो प्रिय विद्यार्थियों, अपन पेपर पैटर्न के बाद इस सिलेबस को, इस पेपर को, agriculture supervisor के इस महासमर को दो भागों में बांट सकते हैं। तो इसके अंदर एक तो आपका रहता है एग्रीकल्चर का पोर्शन, एग्रीकल्चर का पोर्शन रहता है यानी कृषि विज्ञान रहेगी, और दूसरा जो पोर्शन रहता है राजस्थान का जीके, और साथ में आपके पास रहेगी बेटा हिंदी। चलिए सर, ये तो हमें पता है। अब मैं आपको बता रहा हूं इस एग्रीकल्चर को भी तीन भागों के अंदर अपन ने बांट रखा है। एग्रोनॉमी जिसको हम हिंदी में बोलते हैं शस्य विज्ञान, दूसरा जो है उद्यान विज्ञान यानी कि हॉर्टिकल्चर, और तीसरा जो पोर्शन है वो आपके पास आता है एनिमल हस्बेंड्री। तो ये आपके पास तीन सब्जेक्ट है। इन तीन सब्जेक्ट के 20 क्वेश्चन, 20 क्वेश्चन और 20 क्वेश्चन। यदि हम लोग राजस्थान के जीके के संदर्भ में चर्चाएँ करना प्रारंभ करें तो इस राजस्थान जीके के अंदर राजस्थान की आर्ट और कल्चर, राजस्थान की हिस्ट्री और राजस्थान की जियोग्राफी, तो ये सब्जेक्ट आपके पास रहेंगे। और आपके पास यदि बात की जाए हिंदी विषय की, तो हिंदी की ग्रामर आपसे परीक्षा के अंदर पूछी जाएगी। तो ये सिलेबस आपके पास है। इन सिलेबस के अंदर प्रश्नों की संख्या 20 20 20 हमने कर ली। यहाँ पर कुल 25 प्रश्न और ग्रामर हिंदी के 15 प्रश्न है। प्रत्येक प्रश्न 3 अंक लेकर रखता है और गलत होने पर 1 अंक की कटौती की जाएगी। अब प्यारे विद्यार्थियों, इसके अंदर किस तरह से तैयार करें, सबसे पहला सवाल आपसे खुद से पूछिए आप कि आखिर मेरा प्लस क्या है और माइनस क्या है। सबसे पहला सवाल आपको पता है आपकी कमियाँ क्या है, आपकी ताकत क्या है। ना मैं जानता, ना तुम्हारा दोस्त जानता, ना तुम्हारा भाई जानता, ना तुम्हारे माता-पिता जानते। सिर्फ तुम जानते हो तुम्हारे अंदर कितना ग्लास भरा है, कितना ग्लास खाली है। यदि कहाँ तक खाली है, उसके अंदर हवा है, उसके अंदर धुआँ है, क्या है, उसको आपको जानना पड़ेगा। यदि आप लोगों को लगता है कि मेरी एग्रीकल्चर बहुत शानदार है तो बेटा जी उन चैप्टर्स के ऊपर अपन को ज़्यादा ध्यान देना है जहां से प्रश्न आ रहे हैं। एग्रीकल्चर के अंदर भी इन तीनों के अंदर सबसे पहली वरीयता अपन को रटने के अंदर देनी है तो एनिमल हस्बेंड्री को देनी है, क्योंकि यहाँ पर ज़्यादातर चीज़ें याद करने वाली है। आपको नस्लें, आपको जो दूसरी चीज़ें हैं, आंकड़े, वो आपको याद करने पड़ेंगे। तो इन चीज़ों को आपको याद करके इन एनिमल हस्बेंड्री के अंदर आपको 20 में से कम से कम 18 प्रश्न ठीक करने का टारगेट अपने दिमाग में रखना है। अच्छा बच्चा होगा 20 भी कर देगा। 18 सवाल ठीक करने हैं। हॉर्टिकल्चर के अंदर जो बागवानी, उनसे संबंध में सभी प्रकार के फल, उनके अलावा सब्जियां, इनके बारे में बिल्कुल बेसिक लेवल के सवाल आते हैं। एक दो प्रश्न आता है जो कि ट्रिकी क्वेश्चन रहता है, तो यहाँ पर अपन को हॉर्टिकल्चर को भी ढंग से पढ़ना है। उसके बाद कृषि, कृषि का विकास, कृषि के अलग-अलग फसलें, इन सभी के बारे में भी ढंग से चीज़ों को पढ़ना है। प्रीवियस ईयर पैटर्न को ध्यान में रखकर पूरे राजस्थान में यदि कक्षाएं आयोजित कर रहे हैं तो अपन कर रहे हैं। अब से जो हमारा नया पैटर्न रहेगा कि प्रीवियस ईयर के अंदर ये क्वेश्चन आया था, बेटा इससे मिलता जुलता क्या नया प्रश्न हो सकता है। साथियों अभी पिछले विगत विषय, विगत समय के अंदर देखें तो हमारे पास बहुत सारी कृषि विश्वविद्यालयों ने भी अपनी रिक्रूटमेंट की है, यानी agriculture supervisor की परीक्षाएं वहां पर भी आयोजित हुई है। उन परीक्षाओं के भी पेपरों का पूरा हल हमारे यूट्यूब चैनल पर उपलब्ध है, चाहें तो आप देख सकते हैं। परंतु अभी हम लोग जब इन कक्षाओं को कंडक्ट करेंगे तो उन प्रश्नों का भी एक साथ में मिश्रण हम करते हुए चलेंगे, जिससे आपकी इस तैयारी की राह को आसान कर पाए। यानी अपन को हॉर्टिकल्चर के अंदर मिनिमम 17 क्वेश्चन ठीक करने के बारे में विचार करना है और साथ ही साथ में एग्रोनॉमी के अंदर भी 20 में से 18-17 सवाल ठीक करने की कोशिशें करनी पड़ेगी। कट ऑफ ज़्यादा जाएगी। मैं अपने वीडियो के व्यू बढ़ाने के लिए कह दूं कि 60% कट ऑफ रहेगी तो बेटा झूठ बोला नहीं जा सकता। केवल और केवल सत्य को स्वीकार करना पड़ेगा, सत्य के साथ चलना पड़ेगा। कट ऑफ आपकी 80 से 85% से कम रहने वाली नहीं है, यानी आपको एक बहुत जोरदार, जबरदस्त और शानदार तैयारी की जरूरत पड़ेगी। तो इस तैयारी को किस तरह से मुकम्मल करें, क्योंकि अब समय कम है और अंतिम समय के अंदर किस तरह से प्रयास करें जिससे आपके सिलेक्शन की राह आसान हो। यानी एग्रीकल्चर के अंदर अपन को एनिमल हस्बेंड्री एक बार पूरा याद करके रख लेना है। उसके बाद रोज सुबह 20 से 25 मिनट आपको पूरी सरसरी निगाहों से चैप्टर्स को देखते रहना है। मान लीजिए आपके शुरुआत के 4 चैप्टर्स है, उनको आज आपने लर्न कर लिया, कल सब जब उठे आप लोग तो उन चार चैप्टरों, मान लीजिए आपने गाय की नस्लें, भैंस, भैंस की नस्लें, भेड़ की नस्लें आपने पढ़ रही, पढ़ रखी है, अगले दिन जब अपन बकरी को पढ़ने जाएं उससे पहले इन तीनों को एक बार वापस रिवाइज करें। इस तरह से रोज रिवाइज करते हुए आप लोग जब चलेंगे, पहले दिन मान लीजिए आपको पढ़ने में तीन घंटे लगे, उसको दूसरे दिन वापस पढ़ते समय आपको एक घंटे से भी कम समय लगेगा। धीरे धीरे ये समय बीस से पच्चीस मिनट पे आ जाएगा। यानी आपको प्रतिदिन उन विषयों के अध्ययन को गहन अध्ययन में तब्दील करना है। जिस तरह से मैं आपसे पूछूं कि भैया आप मुझे बताइए राजस्थान के मुख्यमंत्री कौन है, आप बिना कंफ्यूजन के उत्तर दे देंगे भजन लाल शर्मा, क्योंकि अपन ने इनका नाम सुना है, अपन के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे इनको देखा है। परंतु यदि राज्यपाल पूछ लूँ तो एक बार सोचने पे, विचार में, विमर्श में चले जाओगे कि आखिर कौन है, क्योंकि वो लो प्रोफाइल रहते हैं, रोज आंखों के सामने नहीं आते हैं। जितनी चीज़ें आपकी आंखों के सामने आएगी, बार बार दोहराई जाएगी, उनके याद होने की जो टेंडेंसी है वो ज़्यादा होती जाएगी। तो अपन को बार बार रिवाइज करते रहना है। वैसे ऐसे वीडियोज़ में डालता रहूँगा किस तरह से अपन की रणनीति को बेहतर से बेहतर करना है। और साथ ही साथ में राजस्थान जी के एक ऐसा समंदर जहां पर आप गोते लगाते रहो लगाते रहो, आखिर इसका पार न पाना। आर एस हो, सब इंस्पेक्टर हो, first grade, grade, second grade, third, यहाँ तक कि हमारे सबसे एलिमेंट्री एग्जामिनेशन के अंदर भी राजस्थान जीके है, आपके एग्जाम में भी राजस्थान जीके है, हर जगह रहता है। इस राजस्थान जीके से कैसे पार पाया जाए? बड़ी बड़ी गाइडें, बड़े बड़ी किताबें, बड़े बड़े नोट्स, इन नोट्स में से पढ़ते समय अपन को करना है गागर में सागर। सर क्या बात कह रहे हो, समझ में नहीं आ रहा। बेटा उन प्रश्नों के ऊपर ज़्यादा ध्यान देना है जहां से प्रश्न आ रहे हैं, क्योंकि आप agriculture supervisor ki taiyari कर रहे हो। agriculture supervisor का राजस्थान जीके का पोर्शन भी सेलेक्टिव पोर्शन है, यानी राजस्थान के भूगोल के अंदर केवल और केवल पाँच से छः चैप्टर लिखे हुए हैं, उन्हीं चैप्टर्स के ऊपर फोकस करना है। इतिहास के अंदर भी उन्होंने विशेष रूप से उन सभी का नाम लिख रखा है जो चैप्टर के अंदर दे रखे हैं, यानी पूरा इतिहास इसके अंदर नहीं दे रखा है। कुछ सेलेक्टिव मैटर आपके पास राजस्थान के इतिहास के अंदर भी रहेगा। और राजस्थान की आर्ट और कल्चर, इस राजस्थान की आर्ट और कल्चर का सबसे बड़ा पोर्शन है, यानी अपन का ये सबसे बड़ा पोर्शन है। आठ से दस, दस से बारह सवाल आने के चांसेस जो है राजस्थान की आर्ट और कल्चर से रहेंगे। छह सवाल आने की संभावना रहेगी जो राजस्थान की जियोग्राफी से रहेगी, और बाकी जो प्रश्न आएंगे हिस्ट्री से आ सकते हैं। यानी सबसे ज़्यादा प्रश्नों का जो वेटेज है, सिलेबस का वेटेज है, वो राजस्थान की आर्ट और कल्चर से है।
राजस्थान की आर्ट और कल्चर को जब आप पढ़ना शुरू करें तो उन चीज़ों के ऊपर ज़्यादा फोकस करें जो हमारे रीति रिवाज, हमारे दैनिक जीवन में काम आ रही है। उन सभी प्रश्नों का जो पेपर पैटर्न है वो प्रीवियस ईयर में भी अपन ने देखा है। इस तरह का रिपीटेडली अपन के पास देखने को मिल सकता है। और वैसे भी मैं आपको कह रहा हूँ कि अभी ए यू जोबनेर ने पेपर कराया, जोधपुर ने कराया, कोटा ने कराया, उनके अंदर जिस तरह के सवाल थे हम उस इसी रणनीति के अंदर काम कर रहे हैं। यूट्यूब पर हमारी बहुत सारी कक्षाएँ हैं, उसी को ध्यान में रखते हुए हमने पूरे के पूरे हमारे जो पेपर्स है एप्लीकेशन के अंदर जो मॉडल पेपर है जो कि नाम मात्र शुल्क पर दे रखे हैं वो भी आपके लिए उपलब्ध रहेंगे, तो वहाँ से भी आप उसकी सहायता ले सकते हैं। अपन को ज्ञान को ज़रूरी तरीके से प्राप्त करना है और ज्ञान कहीं से भी मिल रहा हो ले लीजिए। साथ ही साथ में अपने लक्ष्य के अंदर किस तरह से उसको आसानी से प्राप्त करने के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, अपन को राजस्थान के आर्ट कल्चर को सबसे ज़्यादा ध्यान से पढ़ना है। उसके बाद राजस्थान के भूगोल को पढ़ना बेटा जी, क्योंकि भूगोल जो है ज़्यादा लंबी चौड़ी है नहीं, छः से सात प्रश्न है, उसमें कृषि वगैरह जो है वो आपके उधर एग्रोनॉमी में भी काम आ जाएगी, पशुगणना वगैरह भी है वो भी आपके एनिमल हस्बेंड्री में भी काम आ जाएगी। एक तरह से आपकी डबल तैयारी यहाँ पर हो जाएगी। अब उसके बाद हिस्ट्री की बात करें तो हिस्ट्री जो है थोड़ा सा इस तरह का सब्जेक्ट है, क्योंकि आप साइंस बैकग्राउंड से आते हैं तो थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बनाने के लिए हमारे यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस हमने डाल रखे हैं, उनका उपयोग ले सकते हैं, तैयारी बढ़िया कर सकते हैं। और सबसे अंत में हम लोगों ने लंबे समय तक एग्रीकल्चर योद्धाओं को पढ़ाया है तो उनकी सबसे ज़्यादा दिक्कतें होती है हिंदी के अंदर। यहाँ पर यदि हम लोग बात करें 25 में से आप लोग जो है कम से कम 21 प्रश्न ठीक करने के बारे में सोचेंगे। 21 प्रश्न आपको ठीक करने हैं तभी आपका मामला अच्छे से बैठ पाएगा। तो अपन लोगों के पास 21 प्रश्न और हिंदी की जो ग्रामर है, हिंदी की जो ग्रामर है इनके पंद्रह प्रश्न आएंगे, जिसके अंदर आपके संधि, समास, उपसर्ग, प्रत्यय, वाक्य, इन सभी के बारे में प्रश्न आएंगे। और भी बहुत सारे चैप्टर्स हैं, इनको भी अपन को जीरो से समझने का प्रयास करना है। थ्योरेटिकल चीज़ों में रटने से ज़्यादा अपन को समझने का प्रयास करना है, उनके नियम क्या कहते हैं, किस तरह के सवाल जो है आरपीएससी और आरएसएसबी ने अपने प्रीवियस ईयर पेपर्स में पूछे हैं, उनके अकॉर्डिंगली अपन को तैयारी करनी है। तो अपन के पास जो ग्रामर है उस ग्रामर के अंदर कम से कम पंद्रह में से बारह प्रश्न ठीक करने का प्रयास अपन को करना है। यानी यहाँ पर दो प्रश्न कटा लिए, यहाँ पर तीन कटा लिए, पांच प्रश्न हुए, पांच और दो सात हुए, सात और तीन दस हुए, दस और चार चौदह हुए। बेटा मैंने पिचासी प्लस का कहा है, यानी ये छियासी प्रश्न ठीक करने का सबसे सर्वोत्तम तरीका है। आपको वीडियो देखकर लगेगा सर कहने में तो बहुत कुछ कहा जा सकता है, लोग तो कहेंगे, लोगों का काम है कहना, और आप उनका इंतजार कर रहे हो, उनकी बातों में पड़े हो, तो बेटा जी लक्ष्य प्राप्त नहीं हो सकता। लक्ष्य के लिए एकलव्य सी निष्ठा रखनी पड़ती है, उनके जैसा के जैसा अपन के मन और अपने जो ध्यान के अंदर केवल और केवल अपने लक्ष्य को रखना है। अर्जुन के सभी भाइयों को जब दिखाया गया तो उसको चिड़िया दिखी, किसी को वृक्ष दिखा, चिड़िया के पंख दिखे, अर्जुन को सिर्फ उसकी आंखें दिखी और आंखों की पुतली पर उस तरह का जो निशाना उसने लगाया, आज नहीं आज से लाखों वर्षों बाद भी मेरा जैसा मास्टर, आप जैसा विद्यार्थी जब पढ़ रहा होगा तो ये उदाहरण दिए जाएंगे। उदाहरण उनके ही दिए जाते हैं जिन्होंने एकनिष्ठ भाव से अपने लग-, अपने लक्ष्य के प्रति पूरे मन और पूरे जो जीवन का एकमात्र लक्ष्य मानकर उसके लिए काम किया है, उन्हीं की बातें होती है बेटा। और ऐसे उदाहरण हजारों मिल सकते हैं जो एकदम से विपरीत धारा के अंदर चलकर भी अपने लक्ष्य को प्राप्त किया है। तो आप भी चाहते हैं लक्ष्य आपके पास हो तो उस लक्ष्य के लिए पूरे ध्यान से अपने मन से लग जाइए। आपके लिए YouTube पे हम बहुत सारी कक्षाएं निःशुल्क रखेंगे। शाम के समय में हमारे Kishore sir, Lokesh sir, Soni sir, हमारे Sampat sir, Hanuman sir, Laxman sir, ये सभी कक्षाएं कंडक्ट कर रहे हैं ताकि आपकी मंजिल आसानी से मिल जाए। आपकी चेहरे की मुस्कुराहट हमारे आंखों की रोशनी है, उस रोशनी को बरकरार रखने के लिए हम लगातार काम करेंगे। धन्यवाद।